सो हेलो एवरीवन तो आज है दो November यानी कि आज है फ्राइडे का दिन और देख लेते हैं आज की क्या क्या इंपॉर्टेंट न्यूज़ निकली है The Hindu newspaper में। तो उम्मीद करता हूँ आप डेली रेगुलर इसको फॉलो कर रहे होंगे क्योंकि आप खुद ही देख रहे होंगे करंट अफेयर्स जो मैं करवाता हूँ डेली दस हिंदी की और दस इंग्लिश के, उसमें कितने क्वेश्चन आते हैं जो मैं डेली इसमें हिंदू एनालिसिस करता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले तो हेडलाइंस देख लेते हैं। पहली हेडलाइन है बीरेन सिंह जो कि मणिपुर के चीफ मिनिस्टर हैं, उन्होंने कहा it's time to review AFSPA but it can't be lifted totally. यानी आफ्सपा क्या होता है? Armed force special police act ये है। और क्या है ये सब, इसके रिगार्डिंग अभी हम लोग बात करेंगे जब इस न्यूज़ को देखेंगे डिटेल में। फिर दूसरी न्यूज़ है Mohamed Nasheed Maldives ex president returns home from exile. तो जो मालदीव के पूर्व राष्ट्रपति हैं वो जेल से बाहर निकल चुके हैं, इसके बारे में हम लोग पहले भी बात कर चुके हैं। फिर तीसरी न्यूज़ है श्रीलंका कैबिनेट एक्सपेंडेड। तो श्रीलंका ने अपनी कैबिनेट एक्सपेंड की, आपको आपको पता होगा बहुत प्रेसिडेंट वर्सेस प्राइम मिनिस्टर यहाँ पर चल रहा है, बहुत घमासान चल रहा है यहाँ की जो पॉलिटिक्स है उसमें। फिर लास्ट जो हेडलाइन है वो है India crushes West Indies in final ODI clinches series by three one. तो इंडिया ने सीरीज़ अपने नाम कर ली है, वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ जो भी मैच चल रहा था कल फाइनल मैच जीत लिया है बहुत ही बड़े मार्जिन से और तीन एक से सीरीज़ अपने नाम कर ली। फिर ये पॉलिटिकल न्यूज़ है पहले पेज में, ये भी हम लोगों ने देखना। ये जो आप सबसे कॉर्नर में देख पा रहे होगे Assam residents get relief from Supreme Court, वो हम लोग को पढ़ना है। तो किस किस चीज़ में रिलीफ मिला है वो पहले तो उसका बैकग्राउंड देख लेते हैं। जुलाई तेईस जुलाई को आ, जो नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स निकाला गया था सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा, उसमें 40 लाख असम के लोग को बाहर कर दिया गया था और ये बोल दिया बोला गया था कि 40 लोग भारत के नागरिक नहीं हैं और उनको एक डेडलाइन दी गई थी जो कि थी पच्चीस November की। बोला गया था पच्चीस November तक आप लोगों को प्रूव करना होगा अगर कि आप सिटीज़न हैं या फिर नहीं, और कुछ ये आपको डॉक्यूमेंट्स दिखाने होंगे जिससे कि आपको प्रूव करना होगा कि आप सिटीज़न हैं या फिर नहीं। उसी के रिगार्डिंग सुप्रीम कोर्ट ने पहले तो दो रिलीफ दिए हैं, एक तो डेट को बढ़ाया है 25 November से 15 दिसंबर कर दिया है डेट बढ़ा के, और पांच डॉक्यूमेंट्स और इंक्लूड कर दिया, यानी पांच डॉक्यूमेंट्स और इंक्लूड कर दिए हैं जिसको दिखा के वो लोग अपनी सिटीजनशिप प्रूव कर सकते हैं। उनमें पांच डॉक्यूमेंट्स में से एक राशन कार्ड भी है। ठीक है, तो ये है पूरी न्यूज़। और इससे पहले जो नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीज़न है वो उन्नीस सौ इक्यावन में निकला था, ठीक है, आपको पता होना चाहिए। तो यही इसमें न्यूज़ में है। फिर ये सब आपकी पॉलिटिकल न्यूज़ है जो कि नहीं देखना। फिर central team in Odisha to assess Titli damage. तो तितली साइक्लोन अभी आया था, आप लोगों को पता होगा, तो उसी के regarding central team, central government की एक सात मेंबर टीम वहाँ पर जाएगी और रिव्यू करेगी, देखेगी कि क्या क्या डैमेज हुआ है वहाँ पर, ठीक है। और उसके जस्ट बगल में आप ये एक न्यूज़ देख पा रहे हो, drought declared in nine districts of Odisha. तो उड़ीसा की नौ डिस्ट्रिक्ट्स वो सब दिया है, वहाँ पर ड्रॉट डिक्लेयर हो चुका है, तो वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस ये इंपॉर्टेंट था, ठीक है। उसके बाद आपको ये भी सब नहीं देखना है, सब पॉलिटिकल न्यूज़ हैं। फिर ये एक न्यूज़ आ जाती है, forty four hundred sixty one elephants electrocuted in country in eight years since two thousand nine. ये रिपोर्ट कह रही है, ये रिपोर्ट निकाली गई है ministry of environment forest and climate change के द्वारा। ये आपको पहले पता होना चाहिए। ये अभी अगर आपको पता हो, उड़ीसा में एक साथ सात हाथी मर गए थे बिजली का झटका लगने से। तो वही एक रिपोर्ट ये इस मिनिस्ट्री ने निकाली कि चार सौ इकसठ हाथी मारे गए हैं पिछले आठ साल में 2009 से 2017 के बीच में बिजली के झटकों की वजह से, सिर्फ और सिर्फ चार सौ इकसठ। और ये रिपोर्ट निकली है, मैप में आप देख पा रहे हो सबसे ज़्यादा कहाँ पर ये मारे गए। सबसे ज़्यादा कर्नाटका में मारे गए एक सौ छः, उसके बाद ये है आपका असम में बहत्तर, सॉरी असम में नहीं है, कर्नाटक के बाद उड़ीसा में है नब्बे, और उसके बाद असम में, उसके बाद आपका तमिलनाडु। तो बस आपको ये याद रखना है कि कर्नाटका में सबसे ज़्यादा मारे गए हैं, ठीक है। और उड़ीसा में, उड़ीसा में अभी हाल ही में आपको पता होगा सात एक साथ बिजली का झटका लगने से मर गए थे। और सब इसका रीज़न भी है, क्या रीज़न है कि कर्नाटका में सबसे ज़्यादा मारे गए? कर्नाटका में सबसे ज़्यादा एलिफेंट्स है छः हज़ार उनचास, फिर उसके बाद असम में सबसे ज़्यादा है पाँच हज़ार सात सौ उन्नीस और केरला में तीन हज़ार चौवन। उसके बाद ये 2017 की रिपोर्ट के अनुसार मैंने बताया। अभी टोटल अगर बात करें 2017 की रिपोर्ट के अनुसार तो सत्ताईस हज़ार तीन सौ बारह हैं इसमें। और इसके पीछे रीज़न क्या, क्यों इतनी डेथ्स हो रही हैं? दो रीज़न हैं। एक तो एलिफेंट्स की पॉपुलेशन बढ़ रही है, ये पहला कारण, और दूसरा कारण ये है कि डिफॉरेस्टेशन, यानी कि जब आप जंगल वगैरह काटना शुरू करोगे तो हाथी कहाँ जाएंगे? जब आप उनका घर छीन लोगे, उनका हैबिटेट छीन लोगे, तो जाहिर सी बात है कि जहाँ पर ह्यूमन रिसाइड करते हैं वहीं पर वो आएंगे। और मेन कारण उसका ह्यूमन एलिफेंट कॉन्फ्लिक्ट भी होता है, जिस कारण मारे जाते हैं। और दूसरा कारण है कि जहाँ पर ह्यूमन्स रहेंगे वहाँ पर इलेक्ट्रिक वायर्स वगैरह होते हैं, जिसके कारण इलेक्ट्रोक्यूशन की वजह से उनकी डेथ होती है। और इसके रिगार्डिंग क्या मेजर्स लिए जा सकते हैं, कैसे इनको ठीक किया जा सकता है, वो भी इसमें इस रिपोर्ट में बताया गया है कि एक सही कोऑर्डिनेशन बनाने की ज़रूरत है किसके बीच में, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट और अदर एजेंसी, जैसे कि पावर डिपार्टमेंट हो गया, जैसे कि उनको एक पता होना चाहिए कि कहाँ पे एलिफेंट्स ज़्यादा रोम करते हैं और वहाँ पर आपको इलेक्ट्रिक का जो है हाई टेंशन लाइन वगैरह नहीं बिछानी है, और बिछानी भी तो उनका एरिया रिस्ट्रिक्ट करना है एलिफेंट्स का, वो कोऑर्डिनेशन यहाँ पर बहुत ज़रूरी है अगर इसको इस चीज़ को रोकना है तो, ठीक है। तो फिर अगली न्यूज़ है, it's not yet time to revoke AFSPA. Biren Singh ने मणिपुर के जो सीएम है उन्होंने कहा है जो armed forces special powers act है जिसके तहत आर्मी को ये पावर मिलती है, बहुत सारी पावर मिलती है। ये पावर क्या मिलती है, बहुत सारी पावर्स मिलती है, जैसे कि वो बिना ट्रायल किए किसी को भी मार सकती है वहाँ पर अगर उसको लगता है कि ये कोई सस्पेक्ट है या फिर कुछ हार्म करेगा, तो बहुत सारी पावर्स मिलती है अफ्सपा के तहत। और ये मैंने एक मेन पावर आपको बताया। तो अफ्सपा है क्या, कब ये पास हुआ था, वो थोड़ा थोड़ा देख लेते हैं।
तो एक तरह से फॉर्मली अगर देखें तो इंडिया में 1942 में जब क्विट इंडिया मूवमेंट जब लॉन्च किया गया महात्मा गांधी द्वारा, तब बहुत सारे लोग क्विट इंडिया मूवमेंट से जुड़े और पुलिस के अगेंस्ट जाने लगे। कहीं पुलिस को मारना या फिर जो पुलिस चौकीज होती थी उनको डिस्ट्रॉय करना। तो इसी के तहत तब के जो वॉइस रॉय थे इंडिया में लिनलिथगो, वो ये एक तरह से ऑर्डिनेंस लाए आफ्सपा का, जिसके तहत ये पुलिस को उन्होंने पावर दे दी कि वो बिना कुछ किए, ट्रायल किए लोगों को मार सकती है। तो ये एक तरह से ऑफिशियली तब आया। और इंडिपेंडेंस के बाद अगर हम बात करें तो ये एक तरह से एक्ट बना 1958 में, ठीक है, उन्नीस सौ अट्ठावन में ये एक्ट पास हुआ था और प्रेसिडेंट द्वारा अप्रूव किया गया था, तभी से ये आफ्सपा और लाया क्यों गया था, क्योंकि काफ़ी इंसर्जेंसी ग्रुप एक्टिवेट हो गए थे, खासकर अगर नॉर्थ ईस्टर्न की स्टेट बात करें, जैसे कि अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, असम, त्रिपुरा, ये सब, मेघालय, ये सभी स्टेट्स में इंसर्जेंसी ग्रुप बहुत एक्टिवेट हो गए थे और मांग कर रहे थे कि अलग देश बनना चाहिए हमारा, या फिर हम हमारा एक अलग से स्टेट बनना चाहिए। बहुत सारे जैसे कि बोडोलैंड ट्राइब हो गया, तो ये सारे ट्राइब कुछ बोल रहे थे कि अलग ही स्टेट हमारा बनाओ, कुछ बोल रहे थे कि अलग हमारा देश बनना चाहिए। और यहाँ पर काफ़ी क्योंकि डेवलपमेंट भी नहीं हो पाया यहाँ पर, काफ़ी रीज़न है, जैसे कि चाइना के द्वारा अटैक हुआ और इन जो गवर्नमेंट्स थी उन्होंने भी ज़्यादा सपोर्ट नहीं किया यहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में, और इसी वजह से यहाँ पर ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं हुआ। तो एक तरह से ये कट हो गए पूरे इंडिया से। अगर आप देखो मैप में तो एक तरह से ये जो भी सेवन सिस्टर्स हैं नॉर्थ ईस्ट की, वो एक तरह से कट हो गया और इसी वजह से कई इंसर्जेंसी ग्रुप वहाँ पर एक्टिवेट हो गए और इसी वजह से यहाँ पर आफ्सपा लाया गया ताकि आर्मी को एक पावर मिल सके कि जो वो इंसर्जेंसी ग्रुप है उनको ख़त्म किया जा सके। और आफ्सपा ने काफ़ी इसमें मदद भी की है, लेकिन कई बार देखा गया है क्योंकि इंसर्जेंसी ग्रुप के जो होते हैं वो जो पब्लिक होती है, जो सिविलियंस होते हैं, उनके बीच में रह के ही अटैक करते हैं, तो गलती से कभी सिविलियंस की भी इसमें डेथ हो जाती है। तो वही एक आफ्सपा का ड्रॉबैक है जिसकी बात यहाँ पर एन बीरेन सिंह तो नहीं कर रहे हैं, लेकिन एन बीरेन सिंह ने ये बोला है कि आफ्सपा को अब रिव्यू करने की ज़रूरत है मणिपुर। अभी आपको पता होगा कुछ ही महीने पहले मेघालय से पूरी तरह हटा दिया गया, अरुणाचल प्रदेश के कई हिस्सों से हटा दिया गया। तो वही बोल रहे हैं कि मणिपुर में इसको अब रिव्यू करने की ज़रूरत है, पूरी तरह से तो नहीं हटाया जा सकता ये इन्होंने बोला है, लेकिन इसको रिव्यू करने की ज़रूरत है। और इसी के रिगार्डिंग आपको पता होगा इरोम शर्मिला ने भी फास्ट रखा था 16 साल का, जिन्होंने हाल ही में मणिपुर से भी इलेक्शन लड़ा था, तो वो इसी के रिगार्डिंग था, आफ्सपा के रिगार्डिंग। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आप समझिए हो। कुछ भी अगर आप इसमें डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। फिर है now visit Supreme Court on a guided tour. तब आप सुप्रीम कोर्ट में को विजिट कर सकते हैं किसी गाइडेड टूर में ऑनलाइन। इसके लिए आपको पहले अपॉइंटमेंट लेनी पड़ेगी और आप इसमें जा सकते हैं। आपको इसमें सब बताया जाएगा कि क्या आर्किटेक्चर है, किसने बनाया था, और इसमें आपको फिर अंततः एक शॉर्ट मूवी भी दिखाई जाएगी, सब कुछ इसमें बताया जाएगा। तो इसमें बारह लोग के लिए है ये अलाउड, डेली इसमें बारह लोग को ये आ, सब टूर कर सकते हैं इसका सुप्रीम कोर्ट का। ठीक है, सॉरी बारह नहीं, इसमें ट्वेंटी बीस विजिटर्स हैं। ठीक है, इसमें कोर्ट का जो म्यूज़ियम है उसमें भी आपको घुमाया जाएगा। तो इसके एक रिगार्डिंग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको याद रखना है। It was designed by Ganesh Bhikaji Deolikar.
ये वन ऑफ द मोस्ट एक इतनी पुरानी बिल्डिंग है जो कि एक इंडियन के द्वारा डिज़ाइन की गई है। उनका नाम आपको बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना, गणेश भीकाजी देवलीकर। ठीक है, आप कुछ भी याद रख सकते हो, इसमें गणेश ही सिर्फ याद रख ले जाओ, क्योंकि ऑप्शन में आपको नहीं होगा कि ऐसा सभी में चार ऑप्शन में गणेश गणेश है, तो सिर्फ गणेश आप याद करके रखो। गणेश भीकाजी देवलकर इनका पूरा नाम है, इन्होंने ही सुप्रीम कोर्ट की जो बिल्डिंग है उसको डिज़ाइन किया था। ठीक है, तो ये थी आपकी पूरी ये न्यूज़। उसके बाद ये एडिटोरियल आ जाता है, इसमें पहला एडिटोरियल है चोक्ड बाय स्मॉग। तो जो पोल्यूशन की बा-, बात रोज़ आती रहती है, दिल्ली में बहुत पोल्यूशन बढ़ रहा है, बहुत सारे रीजन है जैसे कि पंजाब और हरियाणा में पराली जलाई जाती है, यानी जो पैडी का रेजिड्यू होता है वो जलाया जाता है, जिसके कारण जो P M two point five का लेवल है वो काफ़ी ऊपर जा रहा है, उससे जो पोल्यूशन है तो कैसे उसको ख़त्म किया जाए। और यही सिर्फ नहीं है बल्कि और भी बहुत कारण है। एक तो ये हो गया हमारा जो पंजाब और हरियाणा में और वेस्टर्न यूपी में जो पराली जलाई जाती है। दूसरा कारण है जो व्हीकल्स, यानी जो पेट्रोल और डीजल से व्हीकल चलते हैं दिल्ली में, वो एक मेन कारण है। और फिर एक कारण है जो कंस्ट्रक्शन साइट्स हैं वहाँ से जो धूल उड़ती है वो एक है, जो, जो वेस्ट जलाया जाता है वो एक कारण है। तो ये बहुत कारण है। लेकिन जो दिल्ली गवर्नमेंट है, मैं पहले बता चुका हूँ कि ये मेन कारण इसी को मानती है कि जो पराली जलाई जाती है और ब्लेम करती है, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर आप देखो तो इसका जो कंट्रीब्यूशन है पराली का वो मात्र 15 से 20 परसेंट है, इससे ज़्यादा नहीं हो। और जो 80 यानी कि आप समझ सकते हो पिचासी, अस्सी से पिचासी परसेंट ये जो बाकी फैक्टर्स मैंने आपको बताया इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो वही बोला है कि बहुत हार्मफुल है अगर देखा जाए, खासकर बच्चों के लिए ये बहुत डिजीज़ के कारण बनना है। अभी एक रिपोर्ट भी आई थी, मैंने आपको बताया था, जिसमें कि डब्ल्यू एच ओ की ओर से कि ये बताया गया था कि 93% ग्लोबली अगर बात करें तो बच्चे जो हैं 93% बच्चे पूरे वर्ल्ड के अफेक्टेड हैं, कुछ ना किस कुछ डिजीज़ से सफ़र कर रहे हैं ड्यू टू पोल्यूशन ओनली। कितना 1.83 बिलियन नंबर्स में अगर बात करें, ठीक है। तो क्यों होता है बच्चों पर ज़्यादा इफेक्ट, ये भी मैंने बताया था, क्योंकि जो उनका सांस लेने का लेवल होता है वो भी जल्दी जल्दी होता है, और क्योंकि वो ग्राउंड के ज़्यादा पास में रहते हैं, और ग्राउंड के पास का मतलब है उनकी हाइट छोटी होती है, आपको पता है, तो ग्राउंड के पास में रहते हैं तो जो पोल्यूशन भी होता है वो भी क्योंकि डेंस होता है तो वो भी क्योंकि ग्राउंड में ही ज़्यादा होता है, इसी वजह से उन पे ज़्यादा इसका इफेक्ट देखने को मिलता है। तो इसके रिगार्डिंग इसमें बात की गई है कि आ, कितना परसेंट उसका कंट्रीब्यूशन है और बायोफ्यूल्स, फर्टिलाइज़र्स, इनका सबका कितना रोल है, वही सब यहाँ पर बात की जा रही है। फिर दूसरा यहाँ पर एडिटोरियल अगर बात करें तो जो आरबीआई और वर्सेस गवर्नमेंट यहाँ पर चल रहा है उसी के रिगार्डिंग है कि ऑलवेज अ फाइन बैलेंस, यानी कि एक फाइन बैलेंस बनाने की ज़रूरत है। आरबीआई की बात करें चाहे गवर्नमेंट की, आरबीआई को भले ही एक ऑटोनॉमस स्टेट मिल रखा है, कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसा लिखा है, लेकिन अगर बात करें रियल मायनों में तो ऑटोनॉमस नहीं है ये। बहुत अगर पिछले जो चीफ जो गवर्नर रहे हैं आरबीआई के, उन्होंने भी यही बात की, चाहे वाई रेड्डी हों, उन्होंने भी यही बात की थी कि आप देख सकते हैं डॉक्टर रेड्डी, तो उन्होंने भी यही बात की थी कि उसमें ऑटोनॉमस बस नाम का है, लेकिन गवर्नमेंट पूरी तरह से उनको रेगुलेट करती है, ये जितना इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए। और यहाँ पर ये ओपिनियन रखे गए हैं कि has the C B I's credibility been compromise. तो सी बी आई का भी आपको पता होगा डायरेक्टर और वर्सेस स्पेशल डायरेक्टर था राकेश अस्थाना वर्सेस आलोक वर्मा, तो उसकी रिगार्डिंग यहाँ पर व्यू पॉइंट रखे गए हैं। और ये फ़ोटो चंद्रबाबू नायडू उड़ रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, लैंडिंग के लिए जगह ढूंढ रहे हैं अपनी। और फिर यहाँ पर दिया गया है कि जो नक्सल प्रभावित क्षेत्र हैं, अगर बात करें वो यहाँ पर दिए गए हैं टॉप टेन, तो उनमें जो नक्सल नक्सल प्रभावित क्षेत्र हैं, जैसे छत्तीसगढ़ हो गया आपका, महाराष्ट्र हो गया, तेलंगाना हो गया, वहाँ पे नोटा का इस्तेमाल सबसे ज़्यादा होता है। फाइव परसेंट से भी ज़्यादा का इस्तेमाल नोटा क्या होता है, नन ऑफ the above, जो कि दिखाता है कि वहाँ के जो लोग हैं वहाँ की पार्टियों से खुश नहीं हैं, ये चीज़ नोटा दिखाता है, ठीक है। और जो मेन स्टेट है वहाँ पर आप देख सकते हो, ये तो सीट्स हैं, गढ़चिरौली महाराष्ट्र है, छत्तीसगढ़ है, बिहार है और उड़ीसा है, और छत्तीसगढ़ ज़्यादा अगर आप देखो तो यहाँ पर लोग नोटा का इस्तेमाल ज़्यादा कर रहे हैं, ठीक है। फिर यह है India protest China Pakistan bus via PoK, तो एक बस सर्विस चालू की गई, लग्जरी बस सर्विस, जो कि चाइना और पाकिस्तान के बीच में चलेगी, जो कि पाक, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर पीओके से होकर गुजरेगी। उसी के रिगार्डिंग इंडिया ने यहाँ पर नाराज़गी जताई है, क्योंकि वो बोला कि क्योंकि इंडिया तो क्लेम करता है ना कि पीओके हमारा हिस्सा है, यानी कि इंडिया का हिस्सा है, तो जाहिर सी बात है वो जो सॉवरेनिटी है उसको एक कहीं ना कहीं ख़तरा है। तो उसी के रिगार्डिंग इसमें चाइना को भी ये चीज़ बताई गई है और पाकिस्तान को भी सेपरेटली चीज़ बताई गई है कि जो हमारी सॉवरेनिटी है इसको इसको ख़तरा है, तो आप ये मत चलाइए। तो अभी ये जो बस सर्विस है तीन November से चालू होगी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर दिया है S C warns high courts over vacancy, यानी सुप्रीम कोर्ट ने वार्निंग दिया हाई कोर्ट्स को क्योंकि वैकेंसी बहुत है। अगर आप बात करें तो ये सुप्रीम कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट ने तो ये चीज़ नहीं बोली, लेकिन अगर आप देखो तो हरियाणा में साठ पोस्ट जजेस की निकली थी 2015 में, ठीक है, उन्नीस हज़ार लोगों ने इसके लिए अप्लाई किया था, लेकिन वो एग्ज़ाम कैंसिल कर दिया गया था। फिर ये फ्रेश ये अनाउंसमेंट निकली थी, फिर फ्रेश रिक्रूटमेंट के लिए नोटिस निकला था 2018 में, तेरह हज़ार कैंडिडेट्स ने इसके लिए अप्लाई किया, लेकिन वेबसाइट ही क्रैश हो गई। तो आप देख सकते हो कि कितनी यहाँ पर जो इसी कारण वैकेंसी यहाँ पर बहुत है। अगर बात करें जो जुडिशियल अथॉरिटीज़ हैं, जुडिशियल इसमें अथॉरिटीज़ हैं उनके बहुत वैकेंसी, और इसका एक मेन कारण सुप्रीम कोर्ट ने इंफ्रास्ट्रक्चर के बताया कि बाईस हज़ार छत्तीस सैंक्शन पोस्ट हैं और आप इतना पोस्ट के लिए नोटिफिकेशन निकाल रहे हो, इतनी पोस्ट हैं अगर खाली, ठीक है, और अगर आपका इंफ्रास्ट्रक्चर ही अठारह हज़ार से उन्नीस हज़ार लोगों तक का, तो आप उनको कैसे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करोगे, क्या कहाँ पर रखोगे, जो उनका फंक्शनिंग है वो कैसे करोगे? जैसे कि कोर्ट रूम हो गया आपका, ये सब और सपोर्ट स्टाफ हो गया, तो इनका इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं है आपके पास। तो इसी के रिगार्डिंग जो सुप्रीम कोर्ट ने सभी को, जो भी बॉम्बे, कैलकाटा, छत्तीसगढ़, दिल्ली और नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट के हाई को हाई कोर्ट्स के रजिस्ट्रार जनरल को पंद्रह November को बुलाया है, ठीक है। और फिर यहाँ पर वही सीबीआई के रिगार्डिंग दिया है और ये छोटी छोटी न्यूज़ दी हैं जिसमें कि ये दिव्या स्पादन, ये स्पंदन है, इन्होंने कुछ ट्वीट किया है बहुत ही controversial regarding prime minister Modi. तो जवाब में संबित पात्रा भी चुप नहीं बैठे और उन्होंने भी कुछ इनको कहा। फिर यहाँ पर है some residents get relief from SC, हम लोग बात ही कर चुके हैं। और ये सिलेक्शन ऑफ बारह हज़ार चार सौ साठ टीचर्स जो असिस्टेंट टीचर की पोस्ट निकली थी यूपी गवर्नमेंट, जो गवर्नमेंट ये जो लखनऊ बेंच है यूपी इलाहाबाद हाई कोर्ट ने इसको कैंसिल कर दिया है। फिर ये है GST revenue crosses rupees one lakh crore in October. तो अक्टूबर महीने में एक लाख करोड़ का जो जीएसटी का एक मार्क है उसने क्रॉस कर लिया है, इतना इससे रेवेन्यू हुआ है जीएसटी से। और कौन से स्टेट इसमें इन्होंने इसमें टॉप किए हैं वो आप देख सकते हो, केरला, झारखंड, राजस्थान और उत्तराखंड, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। केरला से आया है यहाँ पे चवालीस परसेंट, झारखंड से बीस परसेंट, राजस्थान से चौदह और उत्तराखंड से तेरह परसेंट। तो सबसे ज़्यादा यहाँ पर केरला से आया है। और फिर केरला से ही अगर बात करें तो सबसे ज़्यादा यहाँ पर एनआरआई डिपॉजिट्स हुए हैं, यानी कि रेमिटेंसेज आए। रेमिटेंसेज क्या होते हैं? ये रेमिटेंसेज जो भी लोग विदेश में रह रहे हैं, भारत के जो विदेश में रह रहे हैं लोग, वो जो भारत में पैसा भेजते हैं, जैसे कि आप मान लीजिए कि विदेश में कहीं रहने गए तो जो आप अपने घर में जो मनी भेजोगे उसको रेमिटेंस बोलेंगे, ठीक है। तो वही बहुत ज़्यादा आया है अगर बात करें इस फिस्कल ईयर 2019 की। अगर बात करें net R I N R I deposits flows की तो डॉलर बिलियन में आप देख सकते हो सबसे ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा 20 बिलियन डॉलर इस साल फिस्कल ईयर 19 अगर पिछले सालों के कंपैरिजन में कर, देखें तो। और इसके पीछे रीज़न बताए गए हैं, जो जो रुपी स्लाइड हो रहा है, यानी रुपी की वैल्यू गिर रही है, और जो ऑयल यानी कि जो तेल के जो प्राइसेस हैं वो बढ़ रहे हैं, वो ये दो मेन कारण है। और रेमिटेंस जो है कहाँ से आ रहा है, ये मेन जो आपकी सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ हैं, दुबई हो गया और कतर हो गया, और इन सब कंट्रीज से मेनली जो रेमिटेंस है वो आ रहा है। मेन कारण मैंने आपको बता दिए, जो रुपी गिर रहा है और ऑयल प्राइसेस जो है राइज में हो रहे हैं। तो ये major chunk from West Asia, और कौन से स्टेट में आ रहा है? केरला से, क्योंकि केरला के मोस्ट ऑफ द जो लोग हैं वो वेस्ट एशिया में जाते हैं अगर फॉरेन जाते हैं तो, ठीक है। फिर ये स्पोर्ट्स न्यूज़ आ जाती है, India brooks little challenge as West Windies wilt. तो वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ वे सीरीज़ अपने नाम कर ली है इंडिया ने बाई थ्री वन, ठीक है। तीन मैचेस जीते हैं और एक मैच इसमें हारे हैं, जिसमें कि रोहित शर्मा ने इसमें हाफ सेंचुरी लगाई है, ठीक है। उसके बाद अगर बात करें इंपॉर्टेंट न्यूज़ की तो यहाँ पे ये आपके लिए इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, ओशियन हीटिंग फास्टर। तो एक स्टडी के अनुसार जो कि निकाली गई आईपीसीसी यानी कि inter governmental panel on climate change. ये बोला है कि जो हमारे वर्ल्ड के यानी कि प्लानट के ओशियंस हैं वो बहुत ज़्यादा हीट एब्जॉर्ब कर रहे हैं। Water bodies absorb sixty percent more heat than previously thought say scientist. तो साठ परसेंट ज़्यादा हीट एब्जॉर्ब कर रहे हैं जितना कि हम लोगों ने सोचा था। और इसके बहुत कॉन्सिक्वेंसेस भी हो सकते हैं भी बोला गया है। और ये किसने निकाली रिपोर्ट, बस आपको इतना पता होना चाहिए, inter governmental panel on climate change यानी कि आईपीसीसी ने, ठीक है। और जो भी निकलते हैं इससे, जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड हो गया और ऑक्सीजन भी जो निकलता है तो वो एब्जॉर्ब नहीं कर पाते हैं जो ओशंस हैं, लेकिन मोस्टली जो इनका एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी है वो कोल्ड वाटर में ज़्यादा होता है rather than comparison from the hot water. तो ये थी आज की इंपॉर्टेंट न्यूज़। और किसी में कुछ भी, किसी न्यूज़ में आपको कुछ डाउट है तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हो। और अगर वीडियो पसंद है तो लाइक करना मत भूलिएगा और शेयर करना भी मत भूलिएगा, सब्सक्राइब करके रखिएगा चैनल को। और कुछ भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। धन्यवाद।